नमस्कार, आप सुन रहे हैं kahani gold. आइए सुनते हैं मृदुला सिन्हा जी की लिखी कहानी, रद्दी की वापसी। उस साल भी बाढ़ बढ़त पर ही थी। हर आयु के लोग कहते सुने जा रहे थे, हमने अपनी उम्र में ऐसी बाढ़ नहीं देखी। रामलला के स्वर में स्वर मिलाकर उसके बाबूजी जगदेव सिंह ने भी अपना आश्चर्य व्यक्त किया। ननु क्यों पीछे रहता, जब पैंतीस वर्षीय उसके बाप ने ऐसी बाढ़ नहीं देखी, फिर बारह वर्षीय पुत्र की क्या औकात। उसकी आयु में ऐसी बाढ़ नहीं ही आई थी। बाढ़ के बढ़त घटत मापने हेतु सरकारी महकमे के अपने पैमाने होंगे, पर राम सखी का पैमाना है उसके दरवाजे की सीढ़ियां। उसके अनुसार जिस साल घर बनकर तैयार हुआ था, उसी साल सातों सीढ़ियां डूब गई थीं। उसके ससुर जी ने बैसाख माह में दरवाजे पर मिट्टी भरवा दी, फिर तो छह सीढ़ियां ही बची। मिट्टी हर साल भराई जाती, हर साल उतनी बह भी जाती। बाढ़ के पानी का यही स्वभाव था, कुछ दे जाना कुछ ले जाना। जब से गौरी ब्याह कराई, उसके ससुर जी द्वारा बनवाए गांव के सबसे ऊंचे दरवाजे की छह सीढ़ियों को उसने भी बाढ़ मापने का पैमाना बना रखा है। दो साल तक बाढ़ के पानी ने सीढ़ियों के पांव भी नहीं पखारे। गौरी झल्लाती थी, मैंने अपने मायके में कभी बाढ़ नहीं देखी थी। मेरे आने के बाद बाढ़ ही रूठ गई है। मुझे बाढ़ देखने, झिझियां खेलने का बहुत मन करता है। गौरी ने अपने पिता के मुख से बाढ़ का वर्णन सुना था। बेटी का ब्याह बाढ़ वाले इलाके में तय करने के बाद वे उस इलाके का ज्यादा ही बखान करते रहते थे। शायद वैसे गांव में बेटी ब्याहना उन्हें स्वयं रुचिकर नहीं लग रहा था, या फिर होने वाले ससुराल की स्थितियों में अभियोजन लायक बेटी का मन बना रहे थे। विवाह से पूर्व गौरी को उस गांव की बातें सुन सुन अचंभा, भय और रोमांच भी होता था। आंगन घर तक पानी का प्रवेश कर जाना, कई दिनों तक जमे रहना, उसके साथ साथ बिच्छू और कीड़े मकोड़े का घर में आगमन, चूल्हा चौका बंद रहना, सब जानकारियां गौरी को भयभीत कर जाती। लोगों का छत और छप्परों पर निवास, हेलीकॉप्टर द्वारा खाने के पैकेट्स छतों पर गिराना, नाव पर बैठकर दिशा मैदान जाना, सुनकर गौरी अचंभित हो जाती। पर नाव पर बैठकर महिलाओं को गाते बजाते झिझियां खेलने जाने की कल्पना उसे रोमांचित करती। विवाह के बाद दो वर्षों तक उसने ऐसा कुछ भी नहीं देखा। बाढ़ आई पर मरथुआ चौर के पेट में ही समाई रही, लौट गई। उस गांव वाले के अनुसार कई साल से बाढ़ की भ्रूण हत्या होती रही थी। उसका बचपन और जवानी कोई देखे तो कैसे।
विधना ने चौर की कोख से आगे की उसकी आयु लिखी ही नहीं थी। उसके ब्याह के तीसरे वर्ष से बाढ़ ने उसके दरवाजे की सीढ़ियां पखारना प्रारंभ किया। एक एक वर्ष में एक एक सीढ़ी आगे चढ़ती गई बाढ़। उस साल खेतों में धान के पौधों की जवानी रौंदती, सारा इलाका जलमग्न करती बाढ़। जगदेव सिंह की चार सीढ़ियां डुबो गई। गांव वाले बेहाल हो गए। जगदेव सिंह का बड़ा आंगन, चारों ओर बने चौड़े चौड़े उसारे, सब रिलीफ कैंप में तब्दील हो गए। एक सप्ताह तक यही स्थिति रही। दरअसल उनके घर के चारों ओर नीची जमीन पर बने घरों में पानी भर आया था। गौरी को अपना भरा भरा आंगन और कई चूल्हों पर भोजन की सामग्री बनते देख बड़ा सुखद लग रहा था। उसने अपनी सास से कहा, माँ जी, अपना घर आंगन कितना भरा भरा लग रहा है, काश सब दिन ऐसा ही रहता। उसकी सास ने बहू की सिंधाई पर लंबी सांस खींचते हुए एक कहावत कही, चिड़िया की जान जाए लड़किन के खिलौना। ये सब बेचारे बाढ़ के मारे हैं, खेत में इनकी फसल बह गई, घर में संजो कर रखा अन्न भी डूब गया। ये इतने दुखी हैं और तुम्हें आनंद आ रहा है। भगवान न करे मेरा आंगन इन दुखियों से फिर कभी भरे। उसकी सास ने ठीक ही कहा था। गौरी को भी इसका एहसास हुआ। जिन घरों में एक भी नौकरी पेशा स्त्री पुरुष नहीं, बाढ़ के चले जाने पर भी उनकी हालत नई फसल के आगमन तक बहुत खस्ता रही। गौरी के भाई दिल्ली में नौकरी करते थे। उन्होंने होली के समय गौरी को दिल्ली बुलाया। निमंत्रण स्वीकारते हुए गौरी ने एक शर्त रखी थी, बाढ़ आने के पहले गांव लौट आने की शर्त। गांव लौट आई थी गौरी। उस साल तो बाढ़ ने फिर अपना विकराल रूप दिखा ही दिया। गौरी के चारों घर में घुसकर पसरी पड़ी रही, बाढ़ जाने का नाम न ले। भाद्र मास के घुप अंधेरी रात्रि में बाढ़ ने दरवाजे की चौखट से अंदर प्रवेश किया था, इसलिए अपनी जरूरत के बहुत सामान घर के जमा पांच सदस्य और छोटा पलटू चरवाहा मिलकर छत पर चढ़ा भी नहीं सके। पानी की धार तेज थी। गौरी के ऊंचे पांव वाले पलंग पर बिछा गद्दा तक भीग गया। एक सप्ताह छत पर ही गुजारा। बाढ़ देखने की गौरी की लालसा अब समाप्त हो चुकी थी। वर्षों से सजोए भय, कौतूहल और रोमांच की कल्पना के स्थान पर अब उसके मन पर भोगा हुआ यथार्थ था। आखिर बाढ़ के पानी को वापस जाना ही था। धरती जितना सोख सकी उतना पानी छोड़ा। बाढ़ लौट गई। उसके जाने के बाद का दृश्य उसकी उपस्थिति से भी भयानक था। घर का सब कुछ भीग चुका था। कोठी का अन्न, जलवान की लकड़ी, बर्तन, वासन, यहाँ तक कि मिट्टी के बने चूल्हे में आग के स्थान पर सात दिनों तक पानी भरा रहा। सब कुछ सामान्य होने में दिन लगने ही वाले थे। संभलने और संवारने में आने वाली अगली बार तक का समय लाजमी था। उसी संवारने के क्रम में गौरी ने घर में बहुत दिनों से सहेजे गए पुराने सामान निकाल दिए। अपनी सास जी से कहा, माँ जी, पुराने सामानों वाली कोठी की दीवार भी चावल वाली कोठी की ही तरह ढहकर मिट्टी के ढेर बन गए।
सामान छितराए पड़े हैं, उन्हें बाहर कर देती हूँ। साव जी को बुलाकर बेचने लायक सामान बेच भी दूंगी। अनमने ढंग से राम सखी ने कहा, जो मन में आता है करो, मुझसे मत पूछो, यह सब सोचने समझने लायक मेरी मति ही नहीं रही। सास जी की मना स्थिति के साथ ज्यादा छेड़छाड़ करना गौरी को मुनासिब नहीं लगा। बिचले घर की कई कोठियां ढह गई थीं, उनमें रखे अनाज भी खराब हुए थे। आंगन के सूखने पर अन्न पसार पसार कर सुखाने लगी गौरी। पलटू का काम बढ़ गया था। ससुर जी भी गौरी का साथ देते थे। एक दिन वे गुमसुम बैठी पत्नी पर बिफर पड़े। मत सुन्न हो गई क्या? बाढ़ कोई पहली बार आई है? वह तो आती ही रहती है, उसका जीवन ही आना जाना है। जो उसका काम है वह कर गई, अब जो हमारा काम है हम क्यों छोड़ दें? उठो, बहू के काम में हाथ बटाओ। राम सखी ने मानो सुना ही नहीं। गौरी की जिम्मेदारी बढ़ गई थी। बाढ़ क्या गई, काम का बोझ डाल गई थी। सुबह सुबह गौरी ने पलटू को आवाज दी, पलटू दरवाजे से बड़ी टोकरी लेकर आना। पलटू के सिर पर पुराने बर्तनों से भरी बांस की टोकरी डालना चाह रही थी गौरी, पर वह स्वयं अपनी पूरी ताकत लगाकर उसे उठा नहीं सकी। दोनों के जोर लगाने से भी टोकरी टस से मस नहीं हुई। गौरी सिर थाम कर बैठ गई। पलटू अपनी मालकिन की परेशानी समझ गया। वह दो दो सामान हाथ से ही उठाकर दरवाजे से बाहर रखाया। कुछ सामानों के अंग दरवाजे तक जाते जाते कई स्थानों पर बिखर गए। गौरी की शादी के समय उसके मायके से आई चटाई का यही हश्र हुआ। राम सखी के विवाह के समय की चटाई और रजाई के अंग भी कोई यहाँ गिरा। राम सखी के विवाह के समय की चटाई और रजाई के अंग भी कोई यहाँ गिरा, कोई वहां गिरा। एक दिल के टुकड़े हजार हुए। गीत की पंक्तियों को साकार कर गई। उसके विवाह के समय के फिल्मी गीत की पंक्तियां थीं। उसके पति उसी चटाई पर बैठ गुनगुनाया करते थे। कुछ हल्के और भारी बर्तन जो धातुओं की पहचान खोकर चबाए हुए पान की तरह एक रंग में रंग गए थे, पलटू बाहर रखाया। अल्मोनियम, कांसा, पीतल, फूल, पता नहीं किस बर्तन का कौन धातु था। छोटे बड़े दस ग्यारह होंगे। झांझ, गजरौटा, घिसा पिटा फूटा परात, लोटा, चकला बेलन और भी बहुत कुछ। गौरी ने कहा, पलटू सब सामान दरवाजे के नीचे रख दो, धूप लग जाए थोड़ा झाड़ पोछ कर महेश सुनार को बुला लेना, रद्दी में बेच देंगे। पलटू ने रद्दी में बेचने का अर्थ नहीं समझा। उसके समझने बूझने के लिए इतना ही काफी था कि उन्हें धूप में सूखने के लिए रख दें। दिन भर सूखते रहे सामान। आखिर भादो मास की धूप थी कड़ी तीखी, सुखा दिया उन बर्तनों को। उनके ऊपर जमी काई की हरितिमा कम हुई। गौरी ने शाम को उन्हें घर के अंदर रखने की जरूरत नहीं समझी।
भला कौन ले जाने वाला था? उसे शक था कि रद्दी का व्यापारी भी शायद ही उन्हें खरीदे। दरअसल हर माह घर की रद्दी निकाल कर बेचते हुए उसने अपनी भाभी को दिल्ली में देखा। अखबार भी यदि सलीके से संभाल कर नहीं रखे होते तो रद्दी वाला खरीदता नहीं था। खरीदे भी तो कम दाम देता था। उनकी भाभी की भी भाभी अमेरिका में है। वह भी उन्हीं दिनों दिल्ली आई हुई थी। भाभी को रद्दी वाले से हुज्जत करते देख उन्होंने जो बात बताई, समझ में आया कि उनके यहाँ रद्दी का अलग रुतबा है। वहाँ लोग अपने घर की रद्दी निकाल कर बाहर रख देते हैं। जूता, चप्पल, बर्तन, फर्नीचर, इलेक्ट्रॉनिक सामान, जिस किसी को ज़रूरत हो ले जाता है। गौरी के भाभी की भाभी ने कहा था, मेरे घर में भी बहुत सामान ऐसे ही रद्दी से उठाए हुए हैं। दिल्ली से लौटकर गौरी ने अपनी सास को सब बातें सुनाई। उसकी सास अपनी समझदारी एक प्रचलित कहावत में व्यक्त कर गई। के करो फाटल, के करो अटल। सुबह सकाल उठकर गौरी ने सास जी से कहा, माँ जी, पुराने टूटे फूटे सारे रद्दी सामान बाहर रखवा दिए थे, आप देख लीजिए, किसी सामान को वापस रखने की ज़रूरत तो नहीं। आज साहब जी को बुलाकर बेच दूंगी, जो भी रुपए दे दे क्या फ़र्क पड़ता है, रद्दी ही तो है। गौरी को अपनी सास से सुनने की उम्मीद थी, जो मन में आता है करो, पर ऐसा नहीं हुआ। राम सखी उठी, बिना कुछ कहे दरवाजे पर गई। गौरी भी अपने काम में लग गई। काफी समय बीतने पर उसे अपनी सास का ध्यान आया। उसने बाहर जाकर देखा, राम सखी रद्दी की ढेर के पास बैठी एक एक सामान उठाकर निहार रही थी। उसकी एकाग्रता ऐसी मानो ननकू को ठोक कर सुला रही हो। गौरी उसके पास जाकर बोली, माँ जी क्या हुआ? जो छाटना है छाट लीजिए, सावजी आने वाले होंगे। राम सखी ने डंडी टूटे कजरौटा को हाथ में लिया, कहने लगी, गौरी तुम्हें मालूम है यह कजरौटा हमारे घर कब और कौन लाया? नहीं माँ जी, मुझे क्या मालूम, मैं तो आज ही देख रही हूँ इसे। तो सुनो, कजरौटा तुम्हारे ससुर जी के जन्म पर उनकी फुआ लेकर आई थी। पीतल के इस कजरौटे में भतीजे के लिए काजल सेक कर। मेरे ससुर जी बहुत दिलदार थे, अपनी बहन को काजल की सिकाई में दस कट्ठा जमीन लिख दिए। अब फुआ जी दस कट्ठा खेत के लिए बैल हल लेकर खेती करने मैके आने से तो रही। मेरे ससुर जी हर साल उसमें फसल उगाते थे, अपने हिस्से का आधा अन्न रख लेते, आधे का दाम उन्हें भेज देते। उनके मरने के बाद तुम्हारे ससुर ने भी दो साल ऐसा ही किया। एक दिन बाजितपुर से खबर आई, फुआ जी चल बसी। तुम्हारे ससुर खोज पुछारी के लिए बाजितपुर गए। फूफा जी के पास श्राद्ध के लिए भी रुपए नहीं थे।
तुम्हारे ससुर श्राद्ध में खर्च करने के लिए चावल, दाल, चूड़ा, दही, कोबरा सब के दस भाड़ गए। दो हज़ार रुपए का इंतज़ाम करके भी ले जाना था। घर में इतना अन्न नहीं था कि बेचकर पैसे मिले। उसी साल बड़ा भूकंप आया था। मेरी नथनी तभी बेच दी थी। फिर तो फूफा जी या उनके बाद उनके बेटों ने भी फ़सल कटने पर कभी अन्न भेजने के लिए तगादा नहीं किया। उन्होंने रुपए भी नहीं लौटाए। मानो दो हज़ार में वह दस कट्ठा ज़मीन फिर खरीद ली गई हो। इसलिए उस खेत का नाम फुआ का दस कठवा है। अपने खानदान की तीन पुश्तों की कहानी सुनती गुनती गौरी भी कहीं उसी कजरौटे में बंद हो गई। साव जी भी कबाकर अपना तराजू ठीक करता। फुआ के दस कठवा की कहानी सुनता रहा। उसे समय और प्रयोजन का भान ही नहीं हुआ। कजरौटे को दूसरी ओर रखकर गौरी ने अन्य बर्तनों में हाथ लगाया। उसके हाथ से टूटा फूटा झांझ छन्नी लेकर राम सखी कहने लगी, गौरी, यह झांझ मेरे हाथ से ही टूट गई थी। झन्नी को हाथ में लिए राम सखी बिसुर पड़ी। गौरी, यह अभागा हत्यारा झांझ अब तक मेरे घर में है, पर मेरा बेटा नहीं रहा। होली का दिन था। मैं भोर भिंगार में पुआ छान रही थी। पाँच किलो आटे के घोल के पुए छानने थे। आठ साल का मेरा बेटा, तुम्हारा जेठ, दबे पांव आता और मेरे पीछे मिट्टी की नई हाड़ी से पुआ उठाकर ले भाग रहा था। बहुत देर बाद मैंने छाने हुए पुआ की हाड़ी में हाथ लगाकर देखा, हाड़ी हल्की लगी। वह उसी वक्त फिर आया और पुआ निकालने लगा। इसी अभागे छाछ ने गरम घी में से एक और पुआ निकाला था। मुझे क्या मालूम कि हाड़ी में उसका हाथ था। गरम पुआ उसके हाथ पर पड़ा, वह चीख उठा। गुस्से में मैंने उसी गरम छाछ से उसकी नंगी पीठ पर दो चार हाथ जड़ दिए। हाथ तो जला ही था, पीठ भी जल गई। मेरे घर की होली खराब हुई ही। उसी घाव के कारण वह एक महीने बाद मुझे छोड़कर दुनिया से चला गया। चार दशक पूर्व बिछुड़े बेटे के लिए बुक्का फाड़कर रोने लगी राम सखी। गौरी का सिसकना मात्र सास का साथ देने के लिए नहीं था। वह भी अब माँ है। बिन देखे अपने जेठ के लिए नहीं, अपने बेटे को उसके स्थान पर सोचकर हिया फटना था, फट गया। सास बहू के बीच वार्तालाप का वह दृश्य देख साव जी ने धीरे से कहा, आज रहने दो बहू रानी, मैं कल सुबह फिर आ जाऊँगा। दोपहर ढल गई, नहाना धोना भी बाकी है। गौरी ने भी इशारे से साव जी को जाने के लिए कहा। जवाबी इशारे के अबोले शब्द थे, कल ज़रूर आ जाइए, मुझे याद करवाने की ज़रूरत नहीं पड़े।
साव जी भी गौरी को आश्वस्त कर अपने पसारे हुए तराजू व बाट बोरा में कसते आगे बढ़ गए। माँ जी उठिए, मुंह हाथ धोइए, बहुत देर हो गई। गौरी आंगन की ओर जाती हुई बोली, नहीं गौरी, थोड़ी देर मेरे पास बैठो। राम सखी के हाथ में कासे का एक लोटा था। लोटे की तीन पीढ़ियों की यात्रा सुनती गौरी थक चुकी थी। बेटा भी स्कूल से वापस आकर अपनी पीठ पर भारी बस्ता लिए माँ की पीठ पर लदा पड़ा था। दोनों के बोझ से बोझिल होती गौरी झल्लाई, क्यों रे, आज फिर जल्दी छुट्टी हो गई, मास्टर नहीं आए क्या? ननकू बोला, माँ पाँच बजे छुट्टी हुई है, सब मास्टर आए थे। गौरी को सांझ ढलने का एहसास हुआ। राम सखी को भी जबरदस्ती उठाकर अंदर ले गई। खिलाया पिलाया, पर थोड़ी देर ही आराम करके राम सखी फिर उस रद्दी के ढेर से एक सामान उठा लाई। सांझ ढल गई थी। गौरी आंगन में पसरा अन्न समेट रही थी और उसके सास वहीं बैठ रद्दी में निकाले चकला बेलन की कथा पसार गई। लसगरीपुर मेले से राम सखी की दादी द्वारा उसका खरीदा जाना, दो वर्ष बाद उसके गौने में उसके साथ ससुराल आना, उसकी सास द्वारा उलट पुलट कर देखना, प्रसन्न होना, बेलन की गोलाई व मोटाई पर मोहित होना, न जाने कितने प्रसंग जुड़े थे उस चकला बेलन के साथ। चावल के धनी उस गांव में चकला बेलन को बहुत आराम रहता था। कभी कभी ही मेहमान आने के दिन मेहनत करनी पड़ती, उस पर पूड़ियाँ बेली जाती। एक साल जेठ माह में रामसखी के घर में आग लगी थी, सभी सामान जल गए, चकला बेलन झुलस कर बच गया था। इस प्रकार चकला बेलन की कथा भी दुखांत ही निकली। अन्य सामानों की भी कथा सुनती सुनती गौरी के कई दिन उन रद्दी सामानों की कथाओं के साथ निकल गए। प्रतिदिन सावजी आता, सास बहू को कहते सुनते कथा में डूबते देख लौट जाता। उसके पास डूबने का समय नहीं था। बाढ़ ने घर घर को पानी में डुबोकर उसके व्यापार में बढ़ोतरी कर दी थी। मानो उसके भी दिन बहुरे थे। सब घरों से रद्दी निकाली जा रही थी। इधर बर्तनों की कथा कह कह राम सखी स्वस्थ होती जा रही थी। उसकी पुरानी यादें जीवंत हो गई थी। बचपन और जवानी के उन प्रसंगों की यादों के साथ राम सखी का बचपना और जवानी लौट आई थी। फिर उन अवस्थाओं में चिंतित और दुखी होने की कहाँ गुंजाइश थी। इसलिए राम सखी का मन सामान्य होता गया। जगदेव सिंह भी खुश हुए। गौरी को भी सास जी की स्मृति लौटाना सुखद लगा। उस दिन जब सावजी तराजू बाट की बोरी लेकर पहुंचा, गौरी एक एक बर्तन पलटू के सहयोग से राख और नींबू रगड़ कर चमका रही थी। साव जी ने मनाही करते हुए कहा, नहीं बहू रानी, उन्हें साफ करने की जरूरत नहीं है, बस जैसे हैं वैसे ही तौलवा दो या हुंडा ही में दे दो। मुझे कौन सा इन्हें दुकान में सजाना है, फिर से गलाए जाएंगे ये बर्तन, नए बनेंगे।
गौरी ने बड़ी दृढ़ता से कहा, नहीं साहु जी, ये बर्तन अब नहीं बिकेंगे। ये अभी रद्दी हुए ही कहाँ। माँ जी इनके सहारे जिंदा हैं। इनमें इस खानदान की न जाने कितनी पीढ़ियों की कहानियां समाई हैं। ये रद्दी नहीं हो सकते। इसके पहले मुझे इनका मोल नहीं मालूम था। अब तो आप इसका मोल चुका ही नहीं सकते। अब ये मेरे जीवन भर भी साथ रहेंगे। अनमोल हैं ये रद्दियां। पता नहीं कहाँ खोती जा रही थी गौरी। मानो चौदह वर्ष बाद पहली बार वह उस खानदान की बहू बनकर उसके अतीत में डूबती जा रही हो और उसे यह डूबना बड़ा सुखद लग रहा था। साइकिल के कैरियर में अपनी खाली बोरी अटकाता सावजी भुनभुनाया, अब तो बहू भी बिना बाढ़ ही डूब गई। ऐसी बाढ़ का पानी न जाए न बहू उबरे। चलूं मैं दूसरे दरवाजे जाऊं, क्या पता वहां भी कोई सास अपनी बहू को विपता सिपता की कथा कह रही हो। अभी आप सुन रहे थे मृदुला सिन्हा जी की लिखी कहानी रद्दी की वापसी। उम्मीद करती हूँ आपको कहानी पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक और अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।